दोस्तों स्वागत है आपका UNIQ MEDICINE की एक और नई वीडियो में। तो गाइज़ इस वीडियो में हम रीमेक SP Tablet की बात करेंगे। तो गाइज़ यहाँ जो रीमेक है ये कंपनी ने इसको नाम दिया है, R H P health care का प्रोडक्ट है। तो R H P health care ने इसको नाम दिया है रीमेक। एसपी इंडिकेट करता है कि इस मेडिसिन के अंदर सेरेप्टोपेप्टिडेज भी डाला गया है। तो गाइज़ ये मेडिसिन तीन अलग अलग साल्ट से बनाई गई है। पहला साल्ट है एसिक्लोफिनेक का, दूसरा साल्ट है Paracetamol और तीसरा साल्ट हो जाता है सेरेप्टोपेप्टिडेज। दोस्तों एसिक्लोफिनेक Pain के लिए एक बहुत अच्छी दवा होती है। तो यदि किसी को Body Pain है, दांत का दर्द है, हड्डी जोड़ मोच का दर्द है, चोट लग गई है, गुम चोट लग गई है, या फिर कोई लाठी डंडे का दर्द है, एक्सीडेंट हो गया है, बाइक से गिर गए हैं, चोट खुल गई है, खरोंच लग गई है, जख्म हो गया है, तो कट घाव हो गया है, तो ऐसे जो दर्द होते हैं इनको एसिक्लोफिनेक जो है काफ़ी अच्छे से ठीक करता है। इसके बाद Paracetamol की बात करें तो ये मेनली Fever को कम करने के लिए दी जाती है, बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रखती है। तो गाइस जब किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो जाता है या नॉर्मल कफ कोल्ड फ्लू वगैरह हो जाता है, उस समय बॉडी में होने वाले दर्द, जकड़न, मोच, ऐंठन, ये सारी चीज़ों को ये ठीक कर दी है, बुखार को ठीक करती है। इसके अलावा अगर किसी का एक्सीडेंट हुआ है या फिर दाढ़ दांत उखड़ा है, टूथ एक्सट्रेट हुआ है, तो उस कंडीशन में क्या है, सूजन होने लगती है। तो सेरेप्टोपेप्टिडेज का काम रहता है कि ये Swelling या इन्फ्लामेशन यानी कि सूजन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। दोस्तों ये सूजन को ख़त्म करता है। तो इस तरह से ये एक ऐसी दवा है, एक ऐसा कंपोजिशन हो जाता है जो आपके शरीर में होने वाले दर्द, बुखार, सूजन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। तो ये इस टैबलेट के फ़ायदे होते हैं। दोस्तों डोज़ की बात करें तो एडल्ट में इसकी जो डोज़ होती है वो दिन में एक एक टैबलेट सुबह शाम या दिन में तीन बार तक जो है लेना होता है, जो कि आपके डॉक्टर की सलाह से रहता है। तो गाइज़ इसका एमआरपी देख लेते हैं। तो हर एक टैबलेट का जो स्ट्रिप है उसका एमआरपी 92 होता है। तो 92 में आप इसको ख़रीद सकते हैं, जो जून 2024 तक इसकी एक्सपायरी है। और गाइज़ यहाँ पर हम इसका अगर कंपोजिशन देखें तो इसके अंदर aceclofenac hundred M G, paracetamol three hundred twenty five M G, serratiopeptidase ten M G. तो ये इसका कंपोजिशन रहता है। तीनों ही दवाइयाँ इस टैबलेट को काफ़ी अच्छा बना देती हैं गाइस। और ये रेड स्ट्रिप मेडिसिन है, हमेशा रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर की सलाह से लें। और गाइस यहाँ पर अगर हम कुछ साइड इफ़ेक्ट कॉशंस की बात कर लें तो अगर डेली डोज में कोई इनको ज़्यादा ले लेता है तो उस समय उनको एलर्जिक रिएक्शन आ सकते हैं, बॉडी के अंदर चेहरा सूज सकता है, मुंह और गला भारी हो सकता है, निगलने में तकलीफ़ हो सकती है, सांस लेने में तकलीफ़ हो सकती है और साथ ही स्किन पर इचिंग और रैशेस वगैरह हो सकते हैं। तो आपको हमेशा ध्यान देना है कि सही डोज में ही मेडिसिन का सेवन करना है, एक्स्ट्रा डोज आपको बिल्कुल नहीं लेनी है। तो गाइज़ इन सभी बातों का जब आप ध्यान रखते हैं तो आपकी समस्या धीरे-धीरे पूरी तरह से ठीक हो जाती है और आप स्वस्थ हो जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं। साथ ही चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें।